नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। आज हम बात करने वाले हैं CET परीक्षा के भर्ती के बारे में। मुख्यमंत्री ने बयान दे दिया है कि कब एग्ज़ाम होगा। अब संभावना है कि वो एग्ज़ाम इस महीने में होने वाला हो, तो उसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। आइए, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने नॉलेज बैंक चैनल में। तो ये देखिए, विधानसभा में कल मुख्यमंत्री जी बोल रहे थे, तो उसमें आपको पता है कि हरियाणा पुलिस फीमेल और मेल कांस्टेबल के बारे में भी बोला गया कि उनका रिजल्ट जो है रिवाइज होगा, उसमें कुछ मिस्टेक हो गई, वो भी उन्होंने माना। तो ये बहुत अच्छी बात है कि ये बात मुख्यमंत्री जी ने मानी है, जिससे बच्चों की लड़ाई थोड़ी सी कम हो जाएगी, जो भी पार्टिसिपेंट हैं एग्ज़ाम में उनकी लड़ाई कम हो जाएगी, उन्हें कम लड़ना लड़ना पड़ेगा। आइए बात करते हैं। विधानसभा में बोले सीएम, तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी की भर्तियों में नहीं होगा इंटरव्यू। तो आप देख सकते हैं ये क्या बोला गया है, तृतीय और चतुर्थ, यानी कि सी और डी में आपका इंटरव्यू नहीं होगा। ओके, हरियाणा में तृतीय व चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का कॉमन कैडर होगा। इन पदों पर भर्ती से पहले युवाओं को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली कॉमन पात्रता परीक्षा को पास करना होगा। परीक्षा का आयोजन जून महीने में होगा। यस, आप देख सकते हैं कि जो परीक्षा होने वाली है वो जून महीने में होने वाली है। अब आगे जो जवाब दिया मुख्यमंत्री जी ने, वो कहा कि तृतीय और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती में इंटरव्यू सिस्टम पूरी तरह ख़त्म किया है। केंद्र सरकार की नेशनल टेस्ट एजेंसी कॉमन पात्रता परीक्षाओं का आयोजन करेगी। ये यहाँ बिल्कुल सत्यानाश कर दिया भाई। एनटीए इस <clears throat> एग्ज़ाम को लेगी, यहाँ बिल्कुल गड़बड़ है। चतुर्थ श्रेणी के उन पदों के उम्मीदवारों को केवल पात्रता परीक्षा पास करनी होगी। इस सूची में जो भी परीक्षा है उसमें मेरिट सूची में आने वाले युवाओं को सीधे विभागों के में ज़रूरत के हिसाब से नियुक्ति दी जाएगी। और चतुर्थ श्रेणी के जो भी तृतीय श्रेणी के पद हैं उसमें तय लिखित परीक्षा में भी भाग लेना होगा। पाँच हज़ार पदों की भर्ती वापस लेने पर सीएम ने कहा कि नए नियमों के तहत चलते यह निर्णय लिया गया है। रोहतक विधानसभा विधायक भारत भूषण बत्रा ने कहा कि सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के मामलों में अतिरिक्त अंकों के प्रावधान के चलते मेरिट में आने वाले युवा भी सिलेक्ट नहीं हो पा रहे। परीक्षा में जो युवा अस्सी प्रतिशत अंक लेते हैं, नियमों के चलते चौंसठ प्रतिशत अंक वाले युवाओं से पिछड़ जाते हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि हरियाणा का स्थायी निवासी पंद्रह साल की सीमा को कम करके पाँच वर्ष करने के सरकार के फैसले को खट्टर ने सही बताया। पहले डोमिसाइल जो था वो पंद्रह साल तक का था, अब पाँच वर्ष कर दिया गया है। प्राइवेट सेक्टर की अड़तालीस हज़ार की सब्सिडी। यहाँ सीएम ने कहा कि प्राइवेट सेक्टर में ग्रुप सी और डी की नौकरियाँ स्थानीय युवाओं को देने पर उन्हें सब्सिडी दे गए देगा। पहले तीन हज़ार रुपये मासिक यानी कि सालाना छत्तीस हज़ार रुपये सब्सिडी दी जाए जाती थी, अब इसे बढ़ाकर अड़तालीस हज़ार रुपये सालाना कर दी जाएगी। और यहाँ आगे क्या बताया गया है, केवल पाँच प्रतिशत बेरोजगारी। बेरोजगारी से जुड़ी जो समस्या है उस पर सी एम आई I S की रिपोर्ट को एक बार फिर खारिज करते हुए सीएम ने कहा कि हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते। परिवार पहचान पत्र पोर्टल पर जो है सड़सठ लाख परिवारों यानी पौने करोड़ लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है, करवा अपना व्यवसाय बताया है। इसके हिसाब से लगभग पाँच प्रतिशत की बेरोजगारी दर हरियाणा में है। एजेंसी के आंकड़ों पर चुटकी लेते हुए सीएम ने कहा 2017 में इस एजेंसी ने हरियाणा में दो प्रतिशत दर बताई थी। दिसंबर 2021 में चौंतीस प्रतिशत बताई। जनवरी की रिपोर्ट में पच्चीस छब्बीस प्रतिशत बता दिया। हुड्डा ने कहा, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तो इस एजेंसी की रिपोर्ट के अखबारों में विज्ञापन देकर पीठ थपथपा रहे हैं, फिर यह दोहरा पैमाना क्यों अपनाया जा रहा है? यूपी में रिपोर्ट सही और हरियाणा में गलत, ये तो वहाँ बहस हुई है। एमबी मेडिकल कॉलेज के बारे में ही बात हुई थी। तो मेन था हमारा ग्रुप सी और डी की भर्ती, यानी कि CET की एग्ज़ाम की कब होगी। तो भाई CET का जो एग्ज़ाम है, ठीक है, वो आपका जून के महीने में होने जा रहा है। तो आप अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, आपके पास अभी टाइम है। थैंक यू साथियों।